हेलो एवरीवन, आज एक चिकन की रेसिपी बना रहे हैं। तो ये Chicken Masala है जो बहुत ही टेस्टी बनता है और खाने में बहुत ही मज़े का होता है। तो इसके लिए हमने हाफ़ के जी चिकन लिया है और इसको हम मैरिनेट करने जा रहे हैं। तो हमने एक कटोरी भर के इसमें दही डाला है। दही खट्टा नहीं है बिल्कुल। अगर आपका दही खट्टा हो तो आप कम डालिएगा एक कटोरी से। इसमें दो टेबल स्पून हमने अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है। अब हम इसमें कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हमने इसमें कश्मीरी मिर्च डाली है, एक टीस्पून है ये। इसके बाद इसमें हमने भुने ज़ीरे का पाउडर और गरम मसाला पाउडर डाला है, हाफ़ हाफ़ टी स्पून, हाफ़ से कम ही है। और इसके बाद हम नमक डाल देंगे इसमें। तो नमक आप टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा अपने। अब इसमें हम रेगुलर मिर्च ऐड करेंगे जो तेज़ होती है, तो हमने कम ही डाली है। आप चाहिए तो अपने ज़्यादा भी डाल सकते हैं। तो हमने हाफ़ से कम ही डाली है, हाफ़ टी स्पून से। और चाट मसाला भी ऐड करेंगे हाफ़ टी स्पून। सारे मसाले हो गए। अब इसको हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है, जिससे कि अच्छी तरह से ये मैरिनेट हो जाए और सारे पीसेस में अच्छे से मसाला इसका कोट कर देंगे। चम्मच से तो नहीं होगा, हाथ से करना पड़ेगा। तो इसको हाथ से कर देते हैं और अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो आप हमारा चैनल ज़रूर Subscribe करिए और अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स में Share करिए। अब इसको हम थर्टी मिनट्स के लिए रख देंगे और फिर इसको शैलो फ्राई कर लेंगे। और जब तक इन पे अच्छा सा कलर नहीं आ जाता है इसको हम अच्छे से फ्राई करेंगे। ये हाफ़ कुक हो जाएंगे, फ्राई करने में ही काफ़ी गल जाते हैं। तो आधे फ्राई हो गए, बाकी भी सारे हम इसी तरह से फ्राई कर लेते हैं। तो इसी तरह से हमने सारे चिकन के पीसेस फ्राई कर लिए। अब हम इसकी ग्रेवी बनाएंगे। तो इसका मसाले के लिए हमने सबसे पहले कढ़ाई में तेल गरम किया। दो बड़े साइज़ के प्याज इसमें हम फ्राई करेंगे। जब प्याज थोड़ी फ्राई हो जाएगी उसके बाद इसमें हम थोड़े से काजू डालेंगे। पंद्रह बीस काजू डालेंगे, जिनको हमें हल्का सा फ्राई कर लेना है प्याज के साथ। इन दोनों का हमें पेस्ट बनाना है। तो और अच्छे से प्याज फ्राई हो जाए तो इसको हम निकालेंगे फिर। तो अब काजू और प्याज अच्छे से फ्राई हो गए हैं तो इसको हम निकाल लेते हैं और इसका हम पेस्ट बना लेंगे। अब जो कढ़ाई में तेल है उसमें हम साबुत गरम मसाले डाल देंगे, तेज़पत्ता डाल देंगे साथ में। और इसके बाद इसमें हम अदरक लहसुन का पेस्ट दो टेबल स्पून डाल के अच्छे से भूनेंगे। इसके बाद हमने एक प्याज और एक टमाटर पीस के रखा हुआ था, इसको इसमें डाल देंगे।
और एक टेबल स्पून इसमें हम पिसा हुआ धनिया ऐड करेंगे और इसको भून लेंगे अच्छे से। इसके बाद हम इसमें नमक डालेंगे। तो हमने हाफ़ टी स्पून नमक और हाफ़ टी स्पून इसमें मिर्चा डाला है, पिसा हुआ मिर्च है। मैरिनेशन में भी था, मगर थोड़ा सा और डाला है। और सारे मसालों के साथ इसको अच्छी तरह से भून लेंगे जिससे इनका कच्चापन निकल जाए सब। तो अब अच्छे से मसाला भुन गया है। हम इसमें चिकन ऐड करते हैं और इसमें जो हमने प्याज और काजू का पेस्ट बना के रखा था वो डाल दिया। और इसमें हम हाफ़ कप पानी ऐड करके इसको कवर करके पंद्रह मिनट पका लेंगे। तो बस अब चिकन अच्छे से गल गया है तो इसमें हम वन फोर्थ कप क्रीम डाल रहे हैं और हाफ़ टी स्पून हमने कसूरी मेथी ऐड करी है इसमें। और इसको अच्छे से मिक्स करके दो मिनट और गैस पे पकाएँगे और इसके बाद इसकी हम फ्लेम बंद कर देंगे। तो अब इसको सर्व कर लेते हैं। तो देखिए बहुत ही डिलीशियस बना है। इसकी ग्रेवी थिक रहती है, बट आपको चाहिए तो आप इसमें पानी डाल के एडजस्ट कर सकते हैं और तो ये बहुत ही टेस्टी बना है। आप इसको एक बार ज़रूर ट्राई करिए और पसंद आए रेसिपी तो Like करिए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।